सिस्क्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और बेल आइकन को दबाईए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए दोस्तो अगर आपके फोन में वाइस टाइपिंग का उपसन नहीं आ रहा है तो इस प्रोल्म को कैसे सोल करेंगे इसी के बारे में आपको बताएंगे तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं हेलो दोस्त मेरा नाम है अजात कुस्वाहा तो यहाँ पर आप दे सकते हैं मैंने यहाँ पर वाइस टाइपिंग कुछ भी कर रहा हूँ तो यहाँ पर हम वाइस टाइपिंग नहीं कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर अगर हम नॉर्मल टाइप करते हैं किसी को तो यहाँ पर हम नॉर्मल टाइप कर पा रहे हैं अब देखें यहाँ पर आपके समने दो रिजन आ सकते हैं आप voice type पर click करते हैं तो आपके समने इस तरह का error觉 नेकल मिल सकता है अपके समने कुछ notice दे सकता है जिसको आप पड़कर यहाँ पर ठीक कर सकते हैं दूसरा आपको इस तरह का मिलेगा कि आप voice typing पर click करेंगे वहाँ पर click ही नहीं होगा तो यह ज़्यादातर Redmi के Mobile और Poco के Mobile में होता है तो अगर आप कोई भी Redmi का Mobile यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह का आपको Error देखने के लिए मिल सकता है तो इसको Sol करने के लिए आपको सबसे पहले Mobile की Setting में आना है और जैसे ही आप Mobile की Setting में आते हैं तो आपके समनी इस तरह का Page देखने के लिए मिलता है तो यहाँ पर आप थोरा सा नीचे आएंगे आपको यहाँ पर Additional Setting का एक Option देखने के लिए मिलेगा तो इसके उपर आपको एक बार क्लिक करना है जैसे ही आप Addition Setting पे क्लिक करते हैं तो उसके बाद आपको Language and Input का एक Option मिलेगा तो इसके उपर आपको क्लिक करना है और जैसे ही आप इसके उपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको Current Keyword एक मिलेगा तो यहाँ पर अगर आपका Already Select है तो अच्छी बात है अगर यहाँ पर आपका कोई भी Select नहीं है तो आप Gboard का Option आ रहा है तो वहाँ से आप उसे Gboard में Select कर दीजिए ज़्यादा अच्छा होगा ठीक है तो जैसे आप Gboard में Select करेंगे यहाँ पर आप Manage Keyword में आएंगे और यहाँ पर आप इन दोनों Option को Own कर देंगे Gboard and Google Voice Typing तो जैसे आप इनको Own करते हैं अब यहाँ पर आप दे सकते हैं कोई भी Voice Typing करेंगे तो हमारी Voice Typing अब भी नहीं हो रही है तो यहाँ पर हम करेंगे क्या WhatsApp का जो हमने साइड ओपन करके रखी हुए इसको हम साफ करेंगे साफ करने बाद क्लिर करने के बाद यहाँ पर आप जैसे ही किसी भी content को Open करते हैं और यहाँ पर आप देखिए हमारी जो Voice Typing है वो होने स्टार्ट हो चुकी है तो इस तरीके से आप अपने प्रोब्लम को बड़ी असनी से सोल कर सकते हैं अगर आपको फिर भी कोई भी प्रोब्लम होती है गूगल कीवर्ड से रिलेटेड तो आप मुझे इस्टाग्राम पर फोलो कर सकते हैं अगर आप मुझे टेलीगराम चैनल पर जोइन नहीं किया है तो यहां पर आप मुझे जोइन कर लिजे वीडियो के लिंक और एप के लिंक जो भी होती है सब आपको यहीं पर मिलती है